आपका दोस्त मेहूल भारत यात्री आज हमारी भारत यात्रा को पूरे हुचुके हैं 585 दिन और आज हम उडिशा के कोनार्क में संटेंपल अर्थात सून मंदिर के बिल्कुल बाहर खड़े हैं जो की कह सकते हैं एतिहासिक और धार्मिक परटनिस्थल है हमारे भारत का तो चलिए चलते हैं और आपको बहुत कुछ इस मंदिर के बारे में जानकारी देते हैं मंदिर कैसा दिखाए देता है इसके बारे में आपको बता दो जैसे ही आप टिकेट लेके अंदर आते हैं अंदर आप जैसे गेट के बाहर रहते तो आपको महतपूर जानकारी महां से मिलती है लिखी हुई है इन जानकारियों को पढ़ना ना भूले क्योंकि जानकारी पढ़ने के बाद समझने के बाद मंदीर को देखने में और भी जादा आनन्द आएगा जिस भासा भी में आप पढ़ सकते समझ सकते फिर जैसे आप जैसे अंतर आते हैं वैसे भी यहां पर भी अनिक भासाओं में जानकारी दी गई है यहां की लोकल भासा है अंग्रेजी और हिंदी है अब आते हैं आपको भव्य मंदीर का स्वरूप दिखाई देता है सबसे पहले आप देखेंगे तो हाती के ऊपर सिह के जो सिहा यहां पर उड़ीसा का प्रमुक मैंने लेकार कि हर जगर पर जो मंदीर या ऐसे इस्थानों पर जाओंगे तो सीं की या फिर हाती की मूर्ती रहती है वैसे यहां पर भी है लेकिन दो मूर्ती एक साथ में आप आप देखेंगे तो हाती और सीं हाती के ओपर सीं उसकी मूर्ती फिर जैसे आप उपर चड़ेंगे तो बहुत सुन्दर बहुती सांदर मंडप है जो कि चार चार के जो पिल्लर है उसमें बना हुए देखी है उसके चीक सामने यह सूर्य मंदिर कह सकते हैं बहुती सांदर बहुती सुन्दर है वैसे तो दोस्तों यहां की हर चीज बहुती सुन्दर बहुती अच्छी है लेकिन जैसे ही पिल्लरों को निहारने के बाद हम आगे पड़ते हैं तो हमको भव्य सूर्य मंदिर की मंदिर का भाग दिखाई देता है वैसे तो यह मंदिर बहुती विसाल रूप में विद्धुमान था लेकिन समय के अनुसार और कथा के अनुसार यहां अपनी किसने किस रूप में गती को प्राप्त हुआ और अभी यह इस्तिति को मजबूत रखने के लिए भी पुरे अंदर वाले भाग को पैक कर दिया ग सबक्राइब शिरुब्स आप देखेंगे तो ऑसेस आपको दिखाई देंगे सिलाले थी दिखाई देंगे बहुत सार ऐसे ओसेस है यहां पर आप देखेंगे तो घोडा है उस्ता मंदीर जएगे यहां पर्मूक सोरamment मंदीर है ओस पूरे इस मंदिर को रग्त की आकृति देने का प्रयास किया गया है इसके साथ साथ मंदिर के सबसे फ्रंट में प्रमुख मंडप इस प्रकार की प्राचिन धरोगर सिला जिन पर बहुंँ सारी आकरती उकेरी गई है भोड़े की मूर्तियां सामने सैनिक बेठा हुआ इसके साथ साथ सेर का एक विसाल मूर्ति हाती की मूर्ति और हाती की मूर्ति और भी बहुत कुछ जिससे जल की पूर्ति की जाती रही होगी बिविन इस सूर मंदिर के भाग मंडप अन्य अवसेस जो की अपनी मूल अवस्था में अभी वर्तमान में विद्धमा नहीं है इसके साथ साथ चाया देवी का मंद जो मंदीर है यहां चाया देवी मंदीर है जो कि 11 से 12 सदी में बना है किंदो पूर्व अवस्था में नहीं है जिस अवस्था में यहां प्राप्तुआ उस अवस्था को थोड़ा बैटर करके दर्शकों के लिए इस रूप में प्रदर्शित किया गया है नमस्कार दोस्तो हमारी भारत क्यात्रा दिन परती दिन एक अलग अलग नय नय अनुपों से ओकर बुजर रही है आज हमारी खारत क्यात्रा को हो चुके हैं पांस सो पच्यसी दिन जोकि साइकल से करते हुए हम यहाँ पे पहुdrumचे हैं उसके साथ साथ आज हमारी भारत जात्रा में 32,350 किलोमेटर पूरे हुए और अभी हम जिस स्थान पर बैटे हुए हैं यहाँ कोनार का बंदरगापूर में था और यहीं पर जो गंग राजा हुए हैं प्रताम नर्शिंदेव उन्होंने सूर्य भगवान अर्थात अर्क की मूर्ती की स्थापना के लिए यहाँ पर भाव्य सूर्मंदिर की स्थापना की जिसमें 12 जोड़ी जो गोड़े वो जुते हुए जिसमें 7 जो गोड़े हैं वो प्रमुकरुप में दिखाई देते हैं अलाकि समय के अनुसार इसमें संसोदन हुआ था क्योंकि छीन हो चुका ता लेकिन अभी भी वास्तविक सरूप में बहुत कुछ आपको चीजे दिखाई देटी है तो अभी आगे के वीडियो में आप बहुत कुछ देखने वाले हैं इस मंदिर के बारे में बहुत कुछ जानने वाले हैं तो इसी प्रकार से हमारे साथ भारत की यात्रा करते रहिए और इस वीडियो में इस कोनार कर्थार्शुन मंदिर के बारे में जानकारी करन करते एक ऐसी बात ध्यान में आती है कि ये जितने भी लोग है, सब अलग-अलग प्रांत से आये हुए हैं, अलग-अलग भासी हैं, और इसमें से ऐसे भी लोग हैं, जो विदेशी पूरिस्ते अलग-अलग जेसों से आये हुए हैं, आप देखेंगे सामने, इनको भासा हैं, अग को हमें पर्दसित करती है, दोस्तो हजारों लाखों की संख्या में इस प्रकार से एतिहासी कि स्थानों पर, परेटर निस्तलों पर, मंदिरों पर, अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग देशों से लोग निरंतर आते रहते हैं, इस कारण से ही हमारी ये कह सकते अनेक् एक तक ही जो सकती है ऐसे इस्थानों में देखने को मिलती है क्योंकि ये सबी के भले विचार अलग रहे हो राज जिसे अलग से आये हो भासा अलग बोलते हो अलग अलग देशों से आये हो लेकिन इनका मकसद यही है कि ये हमारे भारती कल्चर को हमारे भारती इतियास को जा जो गौरों साली इतिहास है उसको जानने की भरसक कोशिस करते हैं। तो दोस्तों कुछ disadvantage के साथ साथ बहुत सारे एडवांटेज भी है। क्योंकि बहुत सारे लोगों का प्रेम जिसने और आसिरवाद मिलता है। इसके साथ साहत में आपको मिले। तो दोस्तों आपसे यही आसा करेंगे कि आपको इस वीडियो को जादा जादा पसंद करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और जादा जादा लोगों तक शेयर करेंगे ताकि हमारा यह प्रयास है उसके साथ साथ जो भारत की यात्रा हम कर रहे हैं, भारत का जो और शेयर करते हैं तो आशा यही करेंगे कि हमारे इस वीडियो को और बाकी सब वीडियो को आप ज्यादा ज्यादा लोगों तक पहुचाएंगे शेयर करेंगे सबस्क्राइब करेंगे इसी आसा के साथ में जैहिन जै भारत